आप देख रहे हैं नए जिन्दगी टेलेवीशन नए जिन्दगी सब के लिए वीवर्स हम आज मौजूद हैं दार्व सुकुन में और दार्व सुकुन का एदारा ऐसा है तकरिबन सबी लोग इसके बारे में जानते हैं जहां स्पेशल बच्ची होते हैं जन्हें हमारी स्पेशल तबच्ची की जरूरत होती है यहां के स्टाफ से हम बात करेंगे और देखेंगे कि इनको ट्रीट करने में इनको क्या क्या मुश्किलात का सामना करना पड़ता है और किस तरीके से ऐसे बच्चों को यह आगे लेके चलते हैं यहां पर कुछ लोगों से हमारे जब बात हुई तो उन्होंने यही कहा है कि तबच्ची में सौच से ज़्यादा स्टाफ है यहां और दिन रात यहां काम होते है और ऐसे बच्चों को जब यह लेके साथ चलते हैं तो जहां मुश्किलात सामने आती है वहां इनको इस बात करता है जहनी तोर पर माजूर लोग दुनिया के हर हिस्से में पाई जाते हैं माश्र बात इसे वाल्दें जो माली तोर पर ऐसी ओलात को पालने और उनकी परवरिश करने से कासिर हैं उनसे दस्परदार हो जाते है जी वीवर्स इस वत हम मौजूद हैं सिस्टर रूथ लूइस के साथ जो यहां की फाउंडर हैं और 69 से काम कर रही हैं और यकिनन इनके खित्मात हमारे सामने हैं दार्ण सुकुन में जिस तरह के बच्चे हमने देखी हैं वह आपने भी देखा उनको किसे स्पेशल बच्चे हैं यहां पर जिनको इंतहाई निगदाश्ट की ज़रूरत है और ऐसे बच्चों को लेकर चलना मेरा ख्याल है कि कोई माबूली बात नहीं है आम बच्चे जो होते हैं जिनको माएं अपने खरों में इनकी देखबाल करती हैं इनके लिए इतना बातवर टफ हो जाता है लेकिन ऐसे बच्चों को लेकर चलना मैं समझता हूं कि वाके एक बहुत बड़ा काफ है सिस्टर रूथ इस काम को लेकर चल रही है सिक्शन आयन से और इनकी बहुत बड़ी खत्मत है इनकी बात करते हैं कि इनने इस काम को किस तेक्टे से शुरूर किया से डिया और गैसे बताऊने की ड्रीम बड़ाये हैं ऐसोर रहने तो प्रिया हमारी वांकर ही हृष थी तो परने की लिए उटर और तर गिके-बड़ी बीद भीर की में लोगों से मिलने के लिए वहां पर उसको ये बच्चे मिले उनको बूरा सुलू करते थे उनको घर से बाहर रखे थे उनको चेन से बांद के रखते थे और दूसरे बच्चे इंके ओपर फत्तर पेकते थे उनको चेरते थे और ऐसा बहुत सारे बच्चे उसने ऐसे देखे व और सबका बुर बुरा हाल था और बच्चे इनको बहुत तंग करती थे और काई भी जाए दूसरे अबादी में भी गई है तो इसका हमेशा एक ख्वाइश था कि हमारे अपा स्कूल्स है हॉस्पिटल्स है तो इसका एक ड्रीम था कि मैं क्यों नहीं इस ऐसा गर एक छोटा स से घर खोलूं ताकि यह बच्चों को मैं एक फैमिली के तरह रखूं उनको घर से बार नहीं निकालूं यह यह हमारे साथी रहे तो इसका यही ड्रीम था तो एक दिन इसने हमारे जो लेट कार्डिनल को डेरो था हैं तो उससे इसने बात किया ता उसी टाइम बिशिप्ट उसने वो हमारे दूसरे जो टूट रहे वो एक बंगला खरीदा था स्कूल बनाने के लिए तो सिस्टर ने बोला कि हमारे पास इतना स्कूल से बहुत सब्सक्राइब तो हमें यह दे देना ताकि मैं ऐसा बच्चों का यह काम कर शुकूं तो कार्डिनल बहुत खुशे से लो गर इसको दे दे लिए अगर ऐसे बच्चों को जब आपना स्टार्ट लिया तो जाहरे मुश्किलाद तो आती हैं तो कभी आपने सोचा कि मैं छोड़ दूँ यह काम कभी आपको इस तरह का खाला है कि मतलब मैंने खाब तो एक देखा लेकिन शायद मैं इसको निभा पहूं तो आप इतने सालों से आप लेके चल रही हैं कि कभी आप मायूस होई हैं इतना सार तक जब तक सिस्टर गर्टूट मेरा साथ थी वो मेरा साथ बहुत इसने बहुत मेरा साथ दिया है जब भी मैं थोड़ा डिप्रेशन हो जाती थी इन बच्चों को मैंने कभी आप इनका एक एक बहेवियर सब कर मुतलफ बहेवियर था तो इनको देख देकर कभी परिशान होती कि अमें मेरा प्रिफेशन चेंज कर दूं तो मेरे को बहुत हमत और बैकिंग और इंस्परेशन सिस्टर गर्टूर से मिली है तो वो मेर को ले लेके बोत इसने मेरे को इ आपका मतलब यह है कि उनका ड्रीम आप लेके चल रही है मतलब मायूसी भी हुई लेकिन आप उसका फिर भी उसको निभाने कि आप पूरी कुशिश की यह बताएगा कि आप 24 घंटी नहीं रहती है आपका घर वागरा सब कुछ नहीं पर हम इदर है हमारा रूम सिस्टर्स है कि स पैरिश कि तरफ से आपको है यह धारत यह तो अभी यह इदारा थो क्राइस तगर किढ़ ने करके चलाएं अबश्व यह तो आमको डाईसीश स्की तरफ से अजाजत मिलेए कि यह काम लेके चलें की यही रstat यह इलाका क्रैस किंग का है उनके यह लोग के बिलोंग करत है वो भी आते हैं यहां पर फादर हमारा पैरिश प्रीश आते हैं जिसरे फादर भी अब कुछ हो आते हैं दूआ वगरा कैसे मतलब होती है मास होती है हमारा रोज मास होती है यह गर में नहीं होती है पैरिश में जाते हैं मगर सैटेड़े और संडे मास यहां पर होती है Saturday को Christ的 King हमारा parish priest आते हैं यहाँ पर मास करने के लिए और Sunday को Seminary से Friday से एक father आते हैं अच्छा सेस्ते हैं यहाँ पर Christian बच्चों के साथ साथ Muslim बच्चे भी हैं तो उनको मास के लिए या नमास के लिए कैसे आप उनको वो करते हैं जो बचचे थोड़े बड़े बचचे हैं और थोड़े बड़े बचचे हैं। झцоश है उन को कुछ मालूम है ये रोक गिरजह में बैटे हुझ हैं। इनको आम लेके आते हैं चेप सबनाद अयसे तो बचचे हैं 20-30 लड़की हैं जिनको हम ने के जोड़े हैं सिसी ये बताइगा कि जैसे मुझे पता चला है कि यहां के स्टाफ सी कि कुछ लावारिस बच्चे हैं और कुछ ऐसे भी हैं जिनके पेरेंट्स भी हैं गाल बिए हम ज्यादा बच्चे जिनका पेरेंट्स हैं उन बच्चों कम रखते नहीं हैं हम उनको दाकर नहीं करते हैं हम पेरेंट्स को बताते हैं कि उनका भी फर्रज बच्चों को संबालना जैसा मगर हमारा पास जो लावारिस बच्चे हैं या एक पेरिंट है तो जिसके लिए मुश्किल होता है इन बच्चों काम दाखन करते हैं ठीक है सिस्टर आप एक बहुत अच्छा काम लेकर चल रही है और मैं समझता हूं कि खुदावंद ऐसे लोगों को इस्तमाल करता है और फुदावंद आपको बहुत बरकत दे सिस्टर नाइन से आपने ये काम शुरूर किया है और डेफिनिटली हम जैसे लोग यहां आते हैं और आप जैसे लोगों से बहुत कुछ सीख के जाते हैं और अपने इस चैनल के जरीए से हम आप लोगों की बातें भी वीवर्स तक पहुंशाते हैं किस तर mercury से ये खिज्ववार क यह खिज्वोत काम लेके चलती हैं और इसमें आपकी खिज्मत के साथ-साथ लोगों को भी आना चाहिए और आपका साथ देना चाहिए के मतलवब हैं, समझना बहुत अच्छा है के दूसरा काम भी अपना बच्छों, को लेकर इने में बढ़ने कि देखो, बार गर के बार हमने . स्पोफ्टे होता है बच्छों का क्रिस्मिस टा coincidence है ..." हम हमारा एन्यूल आन्योल फंक्षिन करते है memor mods इत के टाम पे हम ग्योर वी में इचलीब्ठेग करते हैं पाकिस्टान डे होता है, और आ में जैसा हमारा बच्छों के मताविक दिज्रम् हमारे बच्चे डाउन सिंड्रम है, उसका दिन बनाया जाता है, इंटरनेशनल, वो हम करते हैं, आटिसन एक किसम का रिटार्डेशन है, उसको हम सेमिनाज में लेके आते हैं, तो कुछ ना कुछ होते रहता है, हमारे इवेंट्स जारी रहता है दारुल सुकून पाकिस्तान का एक ऐसा एदारा है, जो ऐसे बच्चों या बड़ों को, जो अपनी जहनी माज़ूरी या जिस्मानी कमजोरियों की वज़ा से, माश्रे घर वालों की जानब से रत कर दिया जाते हैं, पना देता है दारुल सुकून का आगास 1979 में सिस्टर गर्शूट लीमन्स ने किया, जोनों ने पाकिस्तान आकर सड़कों और गलियों में मौजूद देहनी और जिस्मानी तोर पर माज़ूर बच्चों की अबतर और दिलसोस हालात देखकर उनकी देखबाल करने को अपना मकसद हयात ब ए्धूड बच्चों का पार की कि में फच्चों की अबतिल अगलाव, और ऑनकी और प्रण लिधे हैं चेपटवेगद एलोराइedar अधने बच्वगारवों, ऑजिली स्मका भ्यूरी कई है क éénए भॉहर करता धै, बीटेढ और बोचलों, मत mirror करो दो दोय। माय व TED आ अरो फ्यावочь से अन्तिनों भी प्याव आ अलों प्याव और भी तैससे इंक रहा यंकिन कल ऍार बी दो जान में अवन चाव के तब झाल आ और आ वे फीमि हब वकानी स्टेफ वकी दापिज कि वकी आहां टहा है आहां प्रान चीड थडूग दिघ्ड वकर्ट यूरख यूर। गाल को में बाला कária एक जो फ्याटी हृट कर वास्त अुट कुछे इंगा कार ह icon को में प्याट बारेवान यह सनerson किक शवका तर लिकार में यहाज़ी हता की धु कहल लुकार से लिघ Sichene में जा lorsquे सोचली biri झाल ओरल सोचली दा जोर्व hacks ऑली प्रिप्टलर सोचली स्चली तोचली 4 घोल इंप चैशली महारा चाडका है प्लूब्स है कोटर दोस्टारिशन अज discipline 230-Triertiktrain 28 लिस्चलीट एंपैंड और अहंँन, झार्य dollars in class154, आपसको से पेले पर अर्म एसका एपसिर्ट साह टाय चाहिग आबेज्वाएर किया। वीवर्स कि वेहं को किरा किई में और नचाफ से बात की है जो हम यहां मौझहित है आफिस में यहां तारिक सेम्मल सभ यहां मौझे हैं और यहां के लोगों के साथ इन लोगों के साथ गया पीए है और कब से कई सालगता है नगी आप अपर तारीज सभ यह बताएगा कि दाल सुकून में जैसे कि हमने देखां कि स्पेशल बच्चे हैं यहाँ तो आप बाइद वर क्या हैं और किस तरीके से आप इन बच्चों के साथ ट्रीट करते हैं मैं यहां पर मोनिटिंग एन एवैलोवेशन मैनेजर हूँ फुला स्मोर देन त्री येज यहां हमारा काम यानि कि हमारे पास जतने भी बच्चे हैं वो सारे एक तो अबेंडन हैं, लावारेस हैं and we are responsible till the last week of their lives care medicine, इनके treatment, इनका सारा काम जितना भी है the whole life 24-7 हम जिम्हेदारी लेते हैं और हम फिर इनको manage करते हैं और हम कोशिश पूरी करते हैं कि इनको इस माशे का productive हिस्सा बनाए यह बदे लेगा कि इन बच्चों को जाहरे इनके treatment में या इनके देखाल के लिए आपको जाहरे सामाई की जोटे पड़ती है तो सारा यहां की management करती है या लोगों के तरफ साथ को सब रचाए है हमें actually जो भी है यह जो भी है यह जगात और charity पे जलता है, donation पे जिए कि जितने भी मारे expense होते हैं, हमें although के भाई 300 बच्चों को manage करना it's a tough job मगर खुदावन यह सारी चीज़ें पूरी करता है और हम believe करते हैं कि 69 से इदारा खुदावन के तवक्ल से चल रहा है हमें भी नहीं पता चलता कि चीज़ें कैसे manage हो जाती है, but thanks God things are almost fine there जी वीवर्स 69 से यह इदारा चल रहा है और खुदावन के फदरों करम से जैसे ब्रादर तारिक सैंबिल नहीं कहा है कि खुदावन सारे काम करता है और ऐसे लोगों के लिए जा खास तो पर जो special लोग होती है उनके लिए तो यकिनन खुदावन ऐसे ही लोगों को महिया करता है जो वाकि उनको अपनी जिन्दगी का हिस्सा बना कर लेके चलते हैं और अब हम इनसे ये पूछते हैं कि तारिक साथ ये बताएगा कि इतने सालों से ये इदारा चल रहा है कभी यहां के बच्चों के साथ को इस तरह की प्रॉब्लम ऐसी पेश आती है या कुछ बच्चे एकस्पायर हो जाती है तो उनके साथ क्या होता है अपनी रसुमात के तहट जो है उसका फ्यूनियल करते है तो यकिनन ऐसे बच्चे जब एक्सपायर हो जाते हैं किसी वज़ा से अपने बिमारी की वज़ा से या किसी भी वज़ुहात की बिनापर तो कुछ हरसा आपने उनके साथ गुजारा होता है तो क्या यहां का स्टाफ क्या फ्यल करते है उनकी ते नेचरल बात है बच्चे अपस में बहुत दोस्ता है क्योंके रहते हैं एक फैमली है फैमली में से कुई एक बच्चा अगर चला जाता है तो एक खास वाकyani तक तो असर रहता है बच्चे में इस भी कर रहे होते हैं हम सम भी इस चीज़ को बड़ा फील कर रहे होते हैं मगर इस चीज़ को कोई रोक नहीं सकता है इसलिए हम भी इस मामले में बड़े बेबस हो जाते हैं जी जैसे तारिक सार मैं बताया है कि बहुत से बच्चे ऐसी होते हैं अपने बिमारी की वैस से एस्पायर भी हो जाते हैं और उनके जो कुद्रत के जो काम है इसमें वाकिए हम इनसान कुछ भी नहीं कर पाते और उस पे यहां पर जितने भी लोग हैं बच्चे हैं तक्रीफ तो होती है उनके जाने की लेकिन खुदा के काम के साथ हमें भी रजब बनी का इजहर ही करना पढ़ता है और बाकी लोगों से तसली का ही मांगते हैं खुदावन से कह खुदावन यसे लोगों को तसली ही दे आपके अलावा और कितना स्टाफ हैं यापर सो से ज़ादा लोग काम करते हैं सिस्टर रूथ है गाले बादा अच्छा फान्डर वोई है तो कितने साथ से 69 से ही कर रहे हैं बिल्कुल उनको सर्फ करते हुए 50 साल हो गए हैं 50 साल से वो सर्फ कर रहे हैं इन बच्चों के साथ तो यहीं रहती हैं के साथ ही रहती हैं सुबा इनको अपने आथों से नाष्टा करवाना बच्चों को नहलाना दोलाना हमारे वीरकस के साथ वो सारे काम जो ही वो खुद ही सर अजाम दे रही होती है रत में भीесто नाइट नाइट स्टाफ को मोनीटर करना, नाइट स्टाफ देखना कि किसी बच्चे की तबीयत नहीं है, कोई भी एमरजिंसी होती है, तो सिस्टर खुद उन सारी चीज़ों को राक में मैनेज करते हैं। ठीके तारी साब आपसे मिलके बहुत अच्छा लगा और जिस तरीके की खिद्मत आप लेके चल रहे हैं, और यकिनन खुदावन आपको बहुत बरकत दे रखी है, यकिनन खुदावन ने, और और ऐसे अच्छे काम करने की खुदावन आपको तफिक दिया, ठीकी सुमस साब बहुत शुक्रिया और सब ब्यूवर्ज जो इस चैनल को देख रहे हैं, मैं चाहूंगा कि सब अपनी खास दौाओं में दारु सुकून के स्टाफ को याद रखें, चुक्छे एक मुश्किल काम है, और मुश्किल काम दौाओं के वसीली हल होता है, आप सब का बहुत शु फराम करना है, ताकि उनकी जिम्रगियों में जीती जाकती तबदीलिया लाई जा सकें, और इस मिशन को जारी रखने के लिए, उनके पास पेशावराना माहिरीन, नन्स और ऐसे रसकार मौजूद हैं, जो दिन राद माश्रे के उन खास लोगों की देख बाल में लगे रह इस इतारे का नजरिया अपनी पेशावर टीम के जरिये माजूर लोगों को आला मयार की हसास देख बाल, सिहत और विज़ाई सहूलियात, रहाइश और तफरीही सरगर्मियों और तालीम के लिए बहाली मरकस पराम करना है, दारो सकुन की ये खुबी है कि वो इंतहाई और प्यार के जरिये लोगों को दुखो और तकालीफ से निकलने में मदद करता है, यहां मजब, फिरकावारियत, इलाके और सकाफ़ती पसमंजर से बालतर होकर हर इनसान की मदद की जाती है, दारो सकुन ऐसा इदारा है जो इनसानियत की खिदमत बिला मौफजा अत्यात जो जकात के जरिये करता है, दुनिया में खास लोग एक खास मकसद से आते हैं, उनने देखकर यह अंदाजा होता है, यहां में अपनी भागती दोड़ती जिन्दगी में जरा ठहर कर, खुदा ताला से उन तमाम निमतों का शुकर अदा करना चाहिए, जिन से उसने हमें न भागती दखा जाता है, जो तक्रिबरान च्छे मेंने से लेकर तीन-चार साल तक के बच्चे होते हैं, दालु सुकन के यह बच्चे जो हैं, यह मेंटली भी और फिजिकली भी इनको हम सब की जरूत है, और यकिन एन हम सब का प्यार इनके साथ है, हमाई दौन के साथ हैं, या जैसे आप देखे हैं चोड़े चोड़े बच्ची हा मौझूद हैं और आप कैमरे के आंक से देख सकते हैं किस तरह hurricane-सशी बैड में नेट और अपनी ही हरकतों में म 지나 से यह सबसे सबसे चोड़े बिव ची है यहाँ पर आठ महीने की और तो यह पर आ नई प्रजब दिखाएगा इसका आपाएगा इसका प्रजब दिखाएगा जी वीवर्स आईए हम और आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि कुछ इंसे जो बड़े बच्चे हैं उनको देखते हैं और आपको भी दिखाते हैं कि वो किस तरीके से यहां जिनकी गुजारते हैं नए जिन्दगी टेलिविजन देखने वालों की खिदमत में मैं हूँ जॉन यागुफ और आज हम मौजूद हैं दार्सुकूर्ण में वीवर्स जहां पर आप देख रहे हैं कि मेरे साथ यहां बहुत से बच्चे मौजूद हैं खास रुप यहां बच्चियां हैं जो 10 साल से लेकर तकर बीस पच्ची साल की एज तक की यहां बेचियां हैं जो मेंटली और फिजिकली स्पेशल हैं और यकिनन जब हम यहां पहुँचे तो इनकी स्थरे की कंडिशन देखकर तक्रीफ तो होती है लेकिन खुदावन की तरफ से कुछ तरह के लोग हमारे यहां अस पाकिस्तान में पुरी दूनिया में से लोग पाय जाते हैं जिन को यकिनन हमारे महबत की हमारे प्यार की ज़रुएत है आज नए जिनकी टेलिविजन आज इनको रिकॉर्ड करने जा रहा है और यह नए जिनकी की एक बहुत खुबसुरत काविश है और मुझे इस बात की खुशी है कि आज हम स्पेशल लोगों में मौजूद हैं इनसे हम बात भी करेंगे और देखेंगे कि नकी इस खुबसुरत जिन्दगी किस तरह के से बुझारते हैं आप देख रहे हैं यहां बहुत सी बच्चियां यह बैठी मी हैं और इनसे हम बात करते हैं किस तरह क關係 कैगते हैं हाँ बिटा बात करो गे आपका नाम डॉली क्या करती है आप कैसा लग रहा है यहां पर यहां रहती है अच्छा लगता है आपको हां खुश है आप बहुत यहां पर और खाना खाया आपने अच्छा ठीक है और क्या कुकामाम करती है यहां पर नहीं पड़ती है नहीं अच्छा ठीक है और आपके आपके साथ जो लोग रहते हैं अच्छे हैं खुश्ष है जी आपधि कि अधियर करते हैं तीक वरी नाइस अच्छा और यह वीव कि आपके और बच्छे और भी हैं लड़की आप देखें यहापर जो एक जुस्ते रहेकर बहुत खुश रहते हैं और बेशक यह special लोग हैं लेकिन इनका रहना साना बहुत खुश रहते हैं और एक अच्छी जिन्दगी गुजारते हैं आपका नाम आपका नाम साइडा यहां बहुत से जितने भी बच्चे हैं सब अच्छे हैं यह देखें इनको हमारे प्यार की जरूरत है तवच्छो की जरूरत है नए जिन्दगी टेलिविजन देखने वालों को मैं यही कहूंगा कि इनका खैल रखें इनसे महबत करें और ज आई यह कुछ और लोगों से मिलते हैं आपका नाम मैंना मोना आप यहां ठीक हैं खाना खाया आपने अच्छे हैं ठीक हैं आपका नाम अच्छे हैं देखें बहुत अच्छे लोग हैं खुबसूत लोग हैं आपका नाम मैंनाम जोजफीन है जोजफीन नाम है कितने सालों कि यह पर था दोपी साहं कितने हैं अ अच्छा यह लोग बहुत प्यारे लोगे बात करते हैं हसते हैं बुसक्राते हैं और साथ-साथ शर्माते भी हैं क्योंकि हम लोगों से यह चाहिए हमारी जिन्दगी का हिस्सा है है यह आई आगे चलते हैं क्याना मैं आपका आप क्या करती है या पर आप आप अजरा तो खाना खाया आपने चाई पिए आपने अच्छा तो आप मुझे खाना नहीं खिलाएंगे हैं हमें खाना नहीं खिलाएंगे आप हाँ हाँ चले आप कुछ कहेंगी मेरे नम सीमा अच्छा आप खुश है यहाँ पर बहुत खुश है सब के साथ अच्छा लगता है बच्चों के साथ खेलते हैं आप लोग अच्छ चले ठीके तो आईए एक और भैंट से मिलवाते हैं यह देखें आपका क्या नाम है स्टेला स्टेला देखेंजी स्टेला हैं यहाँ पर और कितने सालों से हैं यहाँ पर और अच्छा लोग जिनकी हम जबान बास दफार नहीं भी समझ पाते लेकिन खुदाबंद इन बातों को जानता है कि जे लोग उसी के एडावे लोग हैं इनको यकिनन हमारे महबत की हमारे प्यार की जरूरत है हमेशा ऐसे लोगों के साथ रहती हैं इसे मुवब्बत करते हैं इनके ऐसे प्रोग्वमों को जाके रिकॉर्ड करते हैं और आप जैसे लोगों तो पहुषाती है और ऐसे प्रोग्वमों को पहिश करने का मसद हववतलिमन island the यह होता है कि यह लोग हमाए जिन्दगी का हिस्सा है हमसे अलग नहीं है, अपनी दौाओं में, अपनी मुहब्बत में ऐसे एदारों को याद रखें, ऐसे लोगों को याद रखें, जिने हमारी दौाओं के और हमारे सहारे के दूरते हैं, आईए और आगे बढ़ते हैं अब जिस डिपार्ट्मेंट पे हम आये हैं, ये फिजिकली टांगों से माजूर हैं, और इसलिए ज़्यादातर याँ बिस्तर पे ही रहते हैं, ये चल फिर नहीं सकते हैं, लेकिन मेंटली विल्चेर वगरब पे हाँ, जब इनको कहीं मूव करना होता है, कहीं जाना होता है, तो ये विल्चेर पे इनको लेके जाते हैं, वरना आम तोर पे ये ज़्यादार बैट पे ही रहते हैं, इनसे बात करते हैं, कि ये क्या कहते हैं अपने बारे में, आप बात करेंगे हम से तो क्या लोगों सौहे हैं आप के साथ आप यहां पर आपके साथ ही ठीक है आपके साथ आप खुश हैं खानामाना खाया आपने आज़ा तो क्या कहेंगी हमें कुछ बताएंगे अपने बारे में इस नहीं दो से आई तो मेरा मर गेती ना मैं चोटी थी तो अच्छो प्रूर के पास चलें आप से बात करेंगे फिर तुमारा हमसे और बिटा आप क्या करती हैं ओहोगी कितनी प्यारी बच्ची है देहें बहुत खुश है आपका क्या नाम है यहां कि बच्चे बहुत अच् खुश एखलाकी से लोगों से मिलते हैं और यकिनन हमें वाकिए ऐसे लोगों से मिलकर बहुत अच्छा लगता है आईए और आगे बढ़ते है जी वीवर्स हम दार्ट सुकुन के एक और डिपार्ट में मौजूद हैं जहां पर यह बच्चों का आप देख रहे हैं और मेर लिए बच्चों के साथ कुछ प्रॉब्बम तो आती ही है लेकिन इन जैसे लोग इन जैसे नौजवान लोग जब इस तरह का काम लेकर चलते हैं तो डिफिनिटी ख़ुदावन इनको बहुत भरकत देते हैं आईए अरस्टान से बत करते हैं और देखते ही क्या कहते हैं आ कर सकते हैं। तो हम पिंगों को रिख सकते जैसे हरे सारे इन की विगई है। हम पर यह पर लेक्स करने के लिए हम उन ताकि थोड़ा इनको फ्रेश एयर से रिलेट कराया जाए और ये फिर थोड़े से नॉर्मल होते हैं अच्छा अरसान एक चीज़ और बताएगा कि आपके इस तरह के ट्रीट्मेंट से क्या ऐसे बच्छों में चेंजिंग आता है इनके ट्रीट्मेंट जब करते हैं आप तो अगर किसी बच्छे के अंदर कॉंट्रेक्टर्स वगरा है तो हम उनको प्रोड तो सही नहीं कर आते लेकिन उसको खतम करने की कोशिश कर रहे होते हैं ताकि जो मुंबिट रिस्टेक्रिट हो गए उसको थोड़ा बहुत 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 कर सके अच्छा तो उनमें बेतरी अच्छे के मतलब के हैं कि यहां इस तरह के बच्छे हैं जो स्टेबल लेकिन यह हो सकते लेकिन के लाइफ स्टाइल को मॉडिफाई कर लेते हैं चले अपसे मिलके बहुत अच्छा लगा और हम मजीद आप से बात करेंगे इस यह देख्या 2021?? पेशन्ट है ये जी वीवर्ज ये बच्चा जो आपके सामने देख रहे हैं आपसको यकिनन इनको हमारा प्यार इनको हमारा साथ चाहिए और ऐसे बच्चों को देखके हमें तक्रीफ तो बहुत होती है लेकिन बस ये खुदा के सारे काम है और अखिए फदा बच्चों को सेहत दे हाई ये हमारा प्युक्त है ऐसे बच्चों को देखकर वीवर्ज थै हमें में तक्रीफ भी होती है लेकिन हम खुदा की कामों में कुछ कर नहीं सकते, ऐसे बच्चों के लिए हम दूआ कर सकते हैं, और यकिनन हमारी दूआ इनके साथ हैं, ख़दावन ऐसे बच्चों को बहुत जल्द सेहत दे, और जैसे कि मैं बार बार आपसे कहा रहा हूँ, कि यकिनन ऐसे बच्चों को हमारी जरूरत है, हमारी प्लीज वर गौर्ट सेख आप ऐसे बच्चों के पास आए और इनसे मुलाकात करें इनको बहुत खुशी होगी जैसे आज हम यहाँ आए थे तो इनको देखकर हमें जहां तक्रीफ पहुंची वहां इस बात की खुशी भी हुई कि ऐसे बच्चे जो वाकि हमाई तरह ही जिन्दगी गुजारना चाहते हैं लेकिन कुछ उपर वाले के तरफ से ऐसी रज़ा होती है कि वो हम जैसा जिन्दगी नहीं गुजार सकते हैं तो आप यह देखें बहुत से बच्चे जिनको आपने देखा यहां बिस्तर पे हैं और मूव भी नहीं कर सकते हैं लेकिन यहां पर अरसलान जैसे नौजवान उनके खिदमत करते हैं उनको फिज़ थारेपिस्ट के जरीए से उनको इसकाबल बनाते हैं कि वो आगे चलकर क पर हम जिस डिपार्टमंट पर हैं आप देख रहाएं कि यहां बच्चों के चेर्ज रखी वी हैं कुछ इस तरह के खेलने वेलने की बिशाद सामान यहां मौझूद है अरसलान से ही पूछते हैं कि यहां पर यह जो हमारे स्पेशल बच्चे हो यहां पर जब आते हैं सु तो वस्ताब बच्शे हमारे पर है आप पर भीद भाइज के लिए आ होते हैं तो इसएख्रमक्राटि जाती हैं ज्सञट exciting करने के लिए हम उनको इस पर लेते हैं देन हमारे पास वो फिजियो बॉल है ठीक है और फिर हम बच्छों के लिए ये ट्वाइस वगएरा रखे में अगर बच्छों का मूड नहीं होता तो फिर ट्वाइस के साथ उनको के खेलते हैं ताके फिर थोड़े से फ्रेश हो जाए है लूट चेंज कर ले अच्छा यहां पर भी वीवर्स इस तरह का महौल क्रियेट किया गया है जैसे पार्क में हम जाते हैं बच्छों के खेलने के लिए ताल सुकून वालों ने बहुत अच्छा एक मनजर पेश किया है बहुत अच्छा यहां पर व्यूज आप देख रह जो के लोड लिम वीक्निस के साथ है तो यहां पर आते इंजॉय करते हैं म्यूजिक पर डांस कर रहे होते हैं तो यह सब चीज़ यहां पर चल रही है अच्छा अरसलान यह बताएग़ कुछ कप्स यहां रखे में तो यह कप्स जो वैसी आपने बच्छों को दिखाने के यह बच्छों ने विन किया है वह वाले कपसे जो बच्छी हमारे फुटबॉल टॉर्डमेंट में विन करके आए हमारे पस यहां पर ऐसे बच्छी भी जो इंटरनेशनल लेवल पर गोल्ड मैड्रिस भी रह चुकी है उसके लिए हमने एक छोटा सा जिम बनाया है उसका भ ठीकट तुक्र के बहुत ही खुबसूत कमरा है। आपके अब करें कि देखिए कि इस तेगे से इनके साथ अच्टिविटीज़् रे क्वाइला जो रिचिए का मरेग बना चारा है। कि different तरह के instrument लगे हुए तो उसके उपर मतलब visual impairment के उपर काम हो रहा होते हेरिंग के उपर काम हो रहा होते है smell के उपर touch के उपर सब तो वो सब जो equipment से हमारे पास instrument में मौझूद है ठीक है ठीक है ठीक है अब आगे बढ़ेंगे और देखेंगे के और दार्व सुकुन में किस किस किसम की equipment सिया बच्चों के लिए रखे गए हैं जिन से के बच्चों की निगदाश्त में बहुत फरक आता है और उनको काफी से help हासिल होती है किसम के बच्चों के बच्चों के बच्चे हैं यह सब हमारे सुसाइटी के हैं यह हमारे बच्चे हैं जो आप चाहते हैं यह बच्चे भी चाहते हैं जाहरे यह लोग का मैंकी रिटार्डिट है मगर इनको प्यार महबद जो घर पे मिलता है इनको कम मिला है तो आप इनके साथ क्यों ने आके अपना टाइम अपना महबद अपना फ्रेंडशिप इनके साथ आके शेयर करें रूथ लूइस ने बहुत अच्छी बाते हमें बताई हैं और किस तरीके से 69 से इस सेंटर को लेकर चल रही है और यहां का स्टाफ जो है तक रिपन 60 से 100 तक है यहां पर काम करता है और 24 आर्स यह काम करते हैं और यहां पेट सेलरी पहें यह और यकिनन शिफ्टिंग में काम करते हैं और बहुत अच्छे थी किस सेंटर को लेकर चल रही है सिस्टर ने बहुत अच्छी जी बातें बताई हैं कि पेरिंट्स भी आते हैं और खास मोकां पर خاص طور پر 14 اگست کے موقع پر کرسمس کے موقع پر عید کے موقع پر जब हम celebrate करते हैं तो ये बच्चे बहुत enjoy करते हैं और इनकी खुशी में ही इनकी खुशी है और ऐसे लोग जब इस तरह का काम लेके चलते हैं तो हम जैसे लोगों को भी जब हम घर बैठे ऐसे प्रोगाम देखते हैं तो यकिनन हमें एक बहुत अच्छी खुश्शी मिलती है बहुत बड़ी खुश्शी मिलती है और हम ऐसे लोगों के लिए दुआ करते हैं के खुदावन ऐसे लोगों और अशे और लोग महया करें जिसे के हमारे बहुत से ऐसे एदारे हैं जिनमें ऐसे लोगों की जरूरत है ना सिर्फ ऐसे लोगों की जरूरत है बलके उसमें आप जिसे लोगों की जरूरत है आईए हमारा साथ दीचिए और ना सिर्फ अदार सुकून को सपोर्ट करें बलके ऐसे बहुत से एदारों को आप साथ लेके चलें क्योंकि ऐसे एदारे जो हैं वो आपकी दोओं के साथ आपके ताव़ून के साथ और आपकी सपोर्ट से ही चलते हैं नए जिन्दगी टैलिविजन ऐसे काम को लेके चलता रहेगा और आपकी आपकी फीड़बैक का पी इंतजार करेगा आपकी दौाओं का इंतजार करेगा आपकी सपोर्ट का इंतजार करेगा कि आप हम सब के साथ मिलकर ऐसे एदारों को सपोर्ट करें और हमारे इस प्रोग्राम का फीड़बैक जरूर देजेगा और हमें बताईएगा कि आज का यह हमारा स्पेशल प्रोग्रम आपको कैसा लगा हमें आपके फीड़बैक का इंतजार रहेगा Keep watching नई जिन्दी की टेलिविजन Thank you so much अजिन्दी के लिए बताईएगा कि आपके लिए रहेगा आप देख रहे हैं नई जिन्दी की टेलिविजन नई जिन्दी की सब के लिए